Hi everyone, welcome back to Healthy Hamesha. मैं हूं डॉक्टर सलीम और आज इस वीडियो में मैं आपके साथ बात करने वाला हूं कुछ ऐसे लक्षणों के बारे में जो कि आपके पैरों में, आपकी टांगों में नजर आते हैं और ये सीधा-सीधा इशारा करते हैं कि आपकी बॉडी के अंदर कोलेस्ट्रॉल बढ़ रहा है। दोस्तों, ब्लड के अंदर कोलेस्ट्रॉल का बढ़ना एक ऐसी कंडीशन है जो कि अक्सर साइलेंट रहती है, यानी आपकी बॉडी में इसके कोई भी लक्षण नजर नहीं आते हैं। लेकिन आप ये जानकर हैरान रह जाएंगे कि टांगों के अंदर कुछ एक ऐसे लक्षण आते हैं जिनको अगर हम समझ लें तो ये सीधा-सीधा हमें बता देते हैं कि हमारी बॉडी के अंदर कोलेस्ट्रॉल बढ़ रहा है और हमें इसको फ़ौरन टेस्ट कराना चाहिए। लेकिन अज्ञानता के कारण और नासमझी के कारण हम इन लक्षणों को कई बार समझ ही नहीं पाते हैं। तो इन सभी लक्षणों को आप अच्छे तरीके से समझ लीजिए ताकि आपकी बॉडी के अंदर, आपके पैरों में, टांगों में अगर इस तरह का कोई भी लक्षण नज़र आता है तो उसको आप समय रहते समझ सकें और अपनी बॉडी के अंदर बढ़े हुए कोलेस्ट्रॉल को पहचान कर उसका सही इलाज भी करा सकें, ताकि आने वाले समय में कोई बड़ी गंभीर समस्या, दिल की बीमारी आपके अंदर पैदा ना हो सके। तो चलिए बिना किसी देरी के इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इन सभी लक्षणों के बारे में पूरी डिटेल से। दोस्तों, अगर हमारे ब्लड के अंदर एलडीएल नाम का कोलेस्ट्रॉल कंटिन्यूअसली बढ़ता रहता है तो ये एलडीएल हमारी नसों के अंदर जमने लगता है, आर्टरीज के अंदर चिपक जाता है, वहां पर प्लैकिंग पैदा करता है और यही प्लैकिंग धीरे-धीरे बढ़ बढ़कर हमारी नसों को ब्लॉक कर देती है और heart attack या stroke जैसी बड़ी-बड़ी बीमारियां पैदा हो जाती हैं। सबसे पहला साइन जो कि आपके पैरों के अंदर इस बढ़े हुए कोलेस्ट्रॉल की तरफ इशारा करता है वो है लेग पेन या फिर क्रैम्पिंग। लेग पेन तो आप समझ ही गए कि पैरों में दर्द का होना, क्रैम्पिंग का मतलब है कि पैर की मांसपेशियों के अंदर अकड़न हो जाना। चलते चलते अगर अचानक से आपके लोअर legs में पेन होने लगता है या मसल्स में क्रैम्प आ जाता है तो ये आपके बढ़े हुए कोलेस्ट्रॉल की तरफ इशारा कर सकता है। ये साइन बेसिकली आपकी legs में इसलिए आता है क्योंकि कोलेस्ट्रॉल बढ़ने की वजह से जो टांगों के अंदर नसें होती हैं उसके अंदर प्लैकिंग हो जाती है, वहाँ जो ब्लड का सर्कुलेशन है वो स्लो डाउन हो जाता है और इसी वजह से वहाँ पर ये क्रैम्पिंग और दर्द की शिकायत पैदा होने लगती है। इस तरह के दर्द की एक खास पहचान है कि ये चलने फिरने से पैदा होता है और जैसे ही आप आराम करते हैं थोड़ा सा तो ये जो दर्द है या क्रैम्प्स हैं ये वापस से ठीक हो जाते हैं। टांगों के अंदर दूसरा बहुत कॉमन साइन जो कि बढ़े हुए कोलेस्ट्रॉल की तरफ इशारा करता है वो है टांगों की स्किन का कलर चेंज हो जाना। बहुत सारे लोगों के अंदर देखा जाता है कि जब उनकी टांगों के अंदर आर्टरीज में ब्लॉकेज होने लगती है, वहाँ कोलेस्ट्रॉल चिपकने लगता है, तो उसकी वजह से जो स्किन होता है टांगों की उसका कलर या तो पीला पड़ने लगता है या फिर नीला पड़ने लगता है। इसके अलावा बहुत सारे ऐसे लोग भी होते हैं जिनके अंदर ना तो नीला पड़ता है और ना ही पीला पड़ता है, बल्कि जब वो ज़्यादा देर तक बैठते हैं पैरों के नीचे लटका के तो उनकी जो टांगों का कलर है वो रेडिश हो जाता है, लाल हो जाता है, जिसको रिबर बोलते हैं। अगर इस तरह के लक्षण आपके अंदर नजर आ रहे हैं तो ये भी एक क्लियर कट साइन है कि आपके ब्लड के अंदर कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है और वो आपकी आर्टरीज को ब्लॉक करने लगा है। तीसरा बहुत ही कॉमन साइन जो कि बढ़े हुए कोलेस्ट्रॉल की वजह से legs के अंदर देखा जा सकता है वो है लोअर लेग स्वेलिंग, यानी पैर के टांगों के निचले हिस्से में सूजन का आ जाना, एंकल में सूजन का आ जाना।
ऐसा अक्सर टांगों की नसों के अंदर, आर्टरीज के अंदर प्लैकिंग होने की वजह से आता है, क्योंकि जब प्लैकिंग नसों के अंदर हो जाती है तो उसकी वजह से ब्लड का फ्लो रुक जाता है, उसमें ऑब्स्ट्रक्शन पैदा होता है। नसों के अंदर और बाकी दूसरी वेसल्स के अंदर जो ब्लड का फ्लो है वो रुकने की वजह से वहाँ पर प्रेशर डेवलप होने लगता है और इस प्रेशर डेवलप होने की वजह से खून के अंदर जो प्लाज्मा होता है, जो वाटरी पार्ट होता है, वो ऊज आउट होने लगता है, बाहर छन कर आने लगता है और टिश्यूज़ के अंदर जाके जमा हो जाता है, जिससे सूजन पैदा होती है। इस तरह की सूजन वैसे और बहुत सारी कंडीशंस में भी पैदा हो सकती है, हार्ट फेलियर के अंदर भी हो सकती है, लिवर फेलियर के अंदर भी हो सकती है और किडनी डिजीज़ की वजह से भी ऐसा हो सकता है। तो इस तरह की सूजन अगर आपको पैर के निचले हिस्सों में, टांगों के निचले हिस्से में नज़र आती है तो इसको कभी भी आपको नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए और फ़ौरन अपने डॉक्टर से कंसल्ट करके मेक श्योर करना चाहिए कि इसका असल कारण क्या है। चौथा बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपकी legs का ठंडा रहना और सुन्न हो जाना। ये एक बहुत ही कॉमनली देखे जाने वाला लक्षण है जो कि बहुत सारे लोग मुझे अक्सर कंप्लेंट भी करते हैं कि हमारी टांगें जो हैं वो सुन्न रहती हैं या हमारी टांगों में हर समय ठंडा ठंडा सेंसेशन रहता है। इस तरह का सेंसेशन बेसिकली आपके खून के दौरान के कम होने की वजह से ही होता है, यानी नसों के अंदर प्लाकिंग होने की ही वजह से होता है, क्योंकि वहाँ पर कोलेस्ट्रॉल जम गया है। अगर इस तरह की कंडीशंस आपके अंदर देखी जाती हैं तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि आप अपनी टांगों को गर्म रखने की पूरी कोशिश करें। आप सॉक्स पहन कर रखें या कुछ ऐसी चीज़ें पहनें या सिकाई करें अपनी टांगों की, जिससे वहाँ पर ब्लड का सर्कुलेशन जो है वो बढ़ सके। क्योंकि अगर इस तरह से ब्लड का सर्कुलेशन वहाँ पर कम हो जाएगा और वहाँ पर सुन्नी रहने लगेगी या फिर वहाँ पर जो है वो ठंडा ठंडा एहसास हर टाइम आपको रहेगा, तो उसकी वजह से आपको और फर्दर कॉम्प्लिकेशंस भी हो सकती हैं। Legs के अंदर कोई ऐसा अल्सर हो सकता है जो कि ठीक ना हो या फिर वहाँ पर गैंग्रीन वगैरह की शिकायत भी हो सकती है। पांचवा और लास्ट लक्षण जो आज मैं आपको बताना चाहता हूँ वो है स्लो हीलिंग वुंड्स। यानी अगर आपके पैर में या टांग में कहीं कोई कट लग जाता है, कोई चोट लग जाती है और वो आसानी से भरता नहीं है, ठीक नहीं होता है, तो ये भी एक लक्षण है जो कि आपके अंदर बढ़े हुए कोलेस्ट्रॉल की तरफ इशारा करता है। अब आप कहेंगे कि इसका कोलेस्ट्रॉल से क्या ताल्लुक है? ऐसा तो अक्सर उन लोगों को होता है जिनकी शुगर बढ़ी हुई होती है। नो डाउट शुगर बढ़ने की वजह से भी ऐसा होता है, लेकिन अगर आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है, उसकी वजह से आपकी Legs के अंदर जो आर्टरीज़ हैं वहाँ पर प्लैकिंग होने लगी है, नसों में जो है वो तंगी आने लगी है, खून का दौरान कम हो गया है, तो उसकी वजह से इस कम खून के दौरान को आपकी उस जो चोट वाली जगह है वहाँ तक पहुँचने में दिक्कत होती है। प्रॉपर फ्लो वहाँ पर नहीं पहुँचता है ब्लड का, जिसकी वजह से वहाँ पर हील करने वाले जो सब्सटेंसेस हैं, जो न्यूट्रिएंट्स हैं, वो नहीं पहुँच पाते हैं पूरी मात्रा में और इसी वजह से वहाँ पर हीलिंग में टाइम लगता है। अगर इस तरह के लक्षण आपके अंदर दिखने लगे हैं, इस तरह के वूंड्स या ज़ख्म आपके पैरों में होने लगे हैं जो कि आसानी से भर ही नहीं रहे हैं, तो इस केस में भी आपको अलर्ट हो जाना चाहिए। ये भी आपके अंदर कोलेस्ट्रॉल के बढ़ने की तरफ इशारा करता है। दोस्तों, ये जितने भी साइंस मैंने आज आपको बताए हैं, ज़रूरी नहीं है कि आपके अंदर ये सारे ही साइंस एक साथ दिखाई दें। हो सकता है आपके अंदर कोई एक साइन दिखाई दे, दूसरा नहीं दिखाई दे, या हो सकता है कि आपके अंदर इनमें से कोई भी साइन दिखाई नहीं दे, क्योंकि कोलेस्ट्रॉल एक साइलेंट चीज़ है और बहुत सारे लोगों के अंदर कोई लक्षण इसमें दिखाई देता ही नहीं है अनटिल अनलेस बहुत ज़्यादा देर हो चुकी हो या आपकी नसें पूरी तरह से ब्लॉक हो चुकी हो।
इसलिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है कि अगर इस तरह का कोई भी लक्षण आपके अंदर नज़र आता है तो उसको कभी भी नज़रअंदाज नहीं करना, फ़ौरन अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना और इसका टेस्ट करा के जो भी पॉसिबल हो, जो भी वो सजेस्ट करें, वो ट्रीटमेंट करके अपने कोलेस्ट्रॉल को कम करना, ताकि आने वाले समय में आपको कोई हेल्थ कॉम्प्लिकेशन, कोई हार्ट डिजीज़ पैदा ना हो सके। दोस्तों, मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और इससे आपने कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीखा होगा। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सभी के साथ शेयर भी कीजिए। मैं डॉक्टर सलीम आपसे फिर मिलूंगा इसी चैनल पर एक नई बहुत ही बढ़िया सी वीडियो में। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए ताकि आप रह सकें Healthy Hamesha.